गुड बॉर्निंग सुप्रबात केमचो उमीद है आप सब लोग बहतर होंगे आज मैं बहुत लंबा वॉक करके आएक्शली बहुत दिनों से मैं जो है कई महीनों से जब से कोवीड नाइटीन हुआ तब से उसके बाद से मार्स से लेके जो है वो अभी दू दिन पहले दर करता था घर में वर्काउट करता था आज हम लोक उने प्रान के चलो बाहर वॉक करने क्या मेरे लिए जो है वह एक अन्या अनुह बहां कि इतना जिन से मॉर्निंग में बाहर नहीं निकल पाए थे और अब लगता है कि थोड़ा जन जीवन सामान ने होने की कोहिश कर रहा ह हालां कि कोरोना खत्रा भी भी डला नहीं है तो मास मास लाया के सब करके लोग बाक सड़कों पर दिखे मुझे और यह मेरा जो एरिया है बैसिकली वह अल्टा मांट रूट के वाला एरिया के लाता यहां पर जो है वो मैंने पहले बहुता है कंबारा हिल है जो मुंबई का सबसे पौश एरिये में सेख है और यहीं पास में वो आपका मैंने पोगर था है काफी सारे का घर यहां पर तो आसपास में काफी वो बिजनिस ॢाइकोंस की घर यहां पर बने हुए हालनकि हमारा सरकारी फ्लैट है हम लोग यह इतने बड़े नहीं कि उनके बीच में फ्ल आपेसे कई सारे लोगों मुझे बोली कि जैसे से एक्जाम पर आ। आरहे हैं वेसे वेसे भी डेप्रेशन की फीलिंग आ रही है वैसे वेसे वेसे सा रखता है कि प्रता नहीं हो पाएगा कहें हो पाएगा हार जाने वाली फिलिंग आए तो मैं हमेंसा एक बात आपसे कहता हूं विटा कि देखो ऐसा है कि जितनी आप फिलिंग्स देखो मैं पहले भी लेक्ट्चर के दुरान भी कहता हूं कि कि एक मशीन के समान बेवार करने कोईश किजे मशीन का काम होता है कि फीड करना और टास्क को परफॉर्म करना और रिजल्ट देरट के आपके साथ क्या होता है कि आप बहुत सरा इमोशनली सोचते हैं यदि आपके मों लिखिए आपको एक्जाम निकल वाल कोई विचाई जब आप पढ़ेंगे जितना से वक्त आप डिप्रेशन में और नेगेटिव थॉट में निकालते हैं ना उस वक्त में आपके वाल एक पेज भी पढ़ लेंगे ना तो वह एक पेज में से हो सकता है कोई कोई कोश्चन आपको मिल जाया उसमें से कई बार मैं भारती से पुछता हूँ जब वह पढ़ती थी youpc के दुरान तो मैं पुछता था उनसे की पिंगकों कभी पढ़ती के दुरान depression नहीं होआ ब और ज्यादा पढ़ती तब बताओ न बताओ कोई कूई गिप्रेशन आंपर ज्यादा पढ़ने लगता होगा नेगेटिव थॉट्ट आये तो जदा पढ़ने लगे जाके और दो घंटा जदा पढ़ेंगा रहें को कि हमको इस नेगेटिव थॉट्व को पॉजटिव में गवर्ट करना है और आए दिन वहाँ पर रंगदारी टाइप की घटनाई जो होती है कि धमका रहे हैं लोग के वो सब भगटनाई भी नहां पर होती रहती है तो मैंने बड़ा लेगेटिव लगता है उस पूरे में तो मैं पढ़ नहीं पाती हूं तो मैंने उस बच्ची से की बात बुला मैंने का बेटा एक बबता तू मेरे को कि तू पढ़ेगी नहीं तो इस इस माहौल से बाहर कैसे निकलेगी हमारा एजुकेशन ही एक मात्र ऐसा अस्त्र है एक ऐसा वैपन है जिसके थू हम अपने आपको जो है उस माहौल से दूर कर सकते और बहतर इन्वारिमेंट में पहुंच सकते हैं सिक्षा एक सबसे बड़ा हतियार एटके और अधी आपक जाना कि एक दिन ट्रेंड पकड़ी बॉम्बे आ गए दिल्ली आ गए तो यह कोई तरीका नहीं है वी इसमें जो होने की संभावनाय बढ़ जाती है तरीका वही है कि आप पढ़े लिखे और समाज के उस हिस्टे से उपर उढ़ जाया और उस हिस्टे को उत्थान करने की क मौरणता को,ित हमावल जाती हancion में के की सफरी में आति खाति है कि आपके लस्टे आपके लस्टे आपको नहीं होगा पैसा नहीं होगा तो थी नियुट के और इसलिए इसी बात है यह ही मेरी तो नहीं एक वायो मेंटर्स कमांडों है अर्स शंगानी उनका बड़ा अच्छा रेंक आया हुआ है उसको जो है वो 651 कुछ मार्स दे और अच्छा कालेज भी उनको मिला हुआ है तो उसने मुझे जो एक फोट्टो भिजा उसने का कि सर ये मेरे आपने मुझे का था मैजिक बॉक्स जिसमें जब भी तुम्हें वरी हो डिपरेशन हो तो उसको लिखके उसमें परचीवे लिखके बॉक्स के अंदर डाल देना और जब स्लेक्ट जाओगे तब बॉक्स खुलना उसने अपना बॉक्स खुला और मुझे बताया कि सर इतनी सीली चीजों पर मैं डिप्रेश था लेकिन उस बॉक्स के अंदर से जो चीज निकली बाहर वो चिठ्थियों के लावा सफलता थी। वो बॉक्स दो चिठ्थी अपने अंदर रखी और मुझे पढ़ने का मोटिविशन दिया और मैं पढ़ता रहा और मैं स्लेक्ट हो गया और वाकरी में जो है लाइफ में सबसे इंपरन चाहिए है कि आप उस नेगिटिव टाइम को उस डिपरेशन टाइम ko आप अपने उपर हावी होनए कुषर है या आ उसको खी अपर हावी आते हैं समझगे ना आप इंसान घोड़ा की सवारी करता है घोड़ा इंसान की सवारी नहीं और आप माल लिजीए ओ नेग एक दुश्मन है और दुश्मन का जो वार है वो आपको तलबार से उस युद्ध को जीतना है और जीतने के लिए आपको पढ़ना पड़े है वे ग्रेट डेड ऑल दी पस्ट